गोड़ा एक पालतू जानबर है गोड़े का वजन तीन सो से छेशो किलो तक होता है गोड़े की चार टांगे होती है इसकी दो आखें दो कान और एक लंबी पूछ होती है यह तेज डौड़ने में शक्चम होता है यह अपनी जीवन का अधिक्तम शमय खड़े रहकर ही व्यत समय पस्चाती चलना फिरना शुरू कर देता है गोड़े का जीवन का तीस वरस तक होता है गोड़ा एक पालतू जानबर है गोड़ा एक चौपाया जानबर है इसके पैर पतले लेकिन बहुत मजबूत होते हैं जो बिना किसी आराम के कई मील दूर तैक करते हैं गोड़ा दुनिया के लगबख सभी देशों में पाया जाता है यह सफेज लाल काले भूरे रंग का होता है इसका सरीर गठीला और मजबूत होता है इसकी गरदन और पूछ पर लंबे वाल होते हैं गोड़े की बोली को हिनहिनाना कहते हैं गोड़ा बहुत ही उपयोगी एवं और सामानों को एक जगह से दूसरे जगह तक ले जाने में किया जाता है उन दिनों में जब परिवान सुबिधाय सीमित थी गोड़ों का उपयोग लंबी यात्रा के लिए बाहनों के रूप में किया जाता था गोड़ा एक बुद्धिमान जानबर है इसे कई तरह से प्रस खेत की जुताई के लिए भी किया जाता है गोड़े का जितना महत्व पुराने जमाने में था आज भी उसका उतना ही महत्व है बरतमान में गोड़े को उपयोग में लाने के तरीकों में बदला आया है और अब गोड़शवारी खेल खेलने और सैलानियों को घुमाने में अभी इसका काम किया जाता है गोड़ा एक शाकहारी और पालतू जांबर है इसके चार पैर होते हैं दो आखें होती हैं दो गान होते हैं एक लंबी पोछ होती है गोड़े के पैरों के नीचे भाग कठोर होता है जिसे हिंदी में खुर भी कहते हैं गोड़ा के अनाज और ज़्यादतर समय खड़े होकर बिताता है औस्ट्रोलिय गोड़ा बहुत बड़े होते हैं जबकि बर्मा गोड़ा आकार में बहुत छोटे होते हैं अर्भी गोड़ा अपनी शुंदर्ता के लिए और अज्यकारिता के लिए जाने जाते हैं गोड़ा लगबग 30 वरसे तक जी आखें दो कान और एक लंबी पूछ होती है यह तेज डौड़ने में सक्षम होता है यह अपनी जीवन का अधिक्तम शमय खड़े रहकर ही व्यतीत करता है गोड़ा बूरा काला शफेद रंग के होच सकता है गोड़ा भोजन में घास मीठी बस्तुएं खाना पशंद करता है गोड़े का बच्चा कुछ जन्म लेने के कुछ समय पश्चाती चलना फिरना शुरू कर देता है गोड़े का जीवन काल तीश वरसे तक होता है गोड़ा एक पालतु जानबर है गोड़ा एक चौपाया जानबर है इसके पैर पतले लेकिन बहुत मजबूत होते हैं जो बि सफेज, लाल, काले, भूरे, रंग का होता है। इसका सरीर गठीला और मजबूत होता है। इसकी करदन और पूछ पर लंबे वाल होते हैं। गोड़े की बोली को हिनहिनाना कहते है घोड़ा बहुत ही उपयोगी एवं बफदाद गरेलू जानबर है इसका उपयोग परोस को ले जाने और सामानों को एक जगह से दूसरे जगह तक ले जाने में किया जाता है उन दिनों में जब परिवान सुविधाय सीमित थी घोड़ चित किया जा सकता है इसका उपयोग युद्ध शरकस दोड़ में गाड़ियां खीचने में किया के लिए और यहां तक की खेती के लिए खेत की जुताई के लिए भी किया जाता है घोड़े का जितना महत्व पराने जमाने में था आज भी उसका उतना ही महत्व है बरतमान म गोड़े को उपयोग में लाने के तरीकों में बदला आया है और अब गुरशवारी खेल खेलने और सेलानियों को घुमाने में भी का काम किया जाता है गोड़ा एक शाकहारी और पालतू जनबर है इसके चार पैर होते हैं, दो आखे होते हैं, दो कान होते हैं, एक लंबी पूछ होती है गोड़े के पैरों के नीचे भाग कठोर होता है, जिसे हिंदी में खुर भी कहते हैं गोड़ा के अनाज और मीठी वस्तुओं काना पसंद करता है यह तेजी से दोड़ने में सक्चम होता है, अपने जीवन में ज़्यादातर समय खड़े होकर बिताता है ऑस्ट्रोलिय गोड़ा बहुत बड़े होते हैं, जबकि बर्मा गोड़ा आकार में बहुत छोटे होते हैं अर्भी गोड़ा अपनी शुंदर्ता के लिए और अज्यकारिता के लिए जाने जाते हैं गोड़ा लगबग 30 वर्स तक जीवत रहे शक्ते हैं गोड़ा एक पालतु जानबर है, गोड़े का वजन 300 से 600 किलो तक होता है गोड़े की चार टांगे होती हैं, इसकी दो आखें, दो कान और एक लंबी पूछ होती है यह तेज दोड़ने में सक्षम होता है, यह अपनी जीवन का अधिक्तम शमय खड़े रहकर ही व्यतीत करता है गोड़ा भूरा, काला, सफेद, रंग के होच सकता है गोड़ा भोजन में घास, मीठी, बस्तुएं खाना पशंद करता है गोड़ी का बच्चा कुछ जन में लेने के कुछ समय पश्चाती चलना फिरना शुरू कर देता है गोड़े का जीवन काल तीश वरसे तक होता है गोड़ा एक पालतू जनबर है, गोड़ा एक चौपाया जनबर है इसके पैर पतले लेकिन बहुत मजबूत होते हैं जो बिना किसी आराम के कई मील दूर तैक करते हैं गोड़ा दुनिया का लगबग सभी देशों में पाया जाता है यह सफेज, लाल, काले, भूरे, रंग का होता है इसका सरीर गठीला और मजबूत होता है इसकी गर्दन और पूछ पर लंबे वाल होते हैं गोड़े की बोली को हिनहिनाना कहते हैं गोड़ा बहुत ही उपयोगी एवं बफदाद गरिलू जनबर है इसका उपयोग परुस को ले जाने और सामानों को एक जगह से दूसरे जगह तक ले जाने में किया जाता है उन दिनों में जब परिवान सुबिधाई सीमित थी गोड़ों का उपयोग लंबी यात्रा के लिए बाहनों के रूप में किया जाता था गोड़ा एक बुद्धिमान जानबर है इसे कई तरह से प्रसिक्षित किया जा सकता है इसका उप्योग युद्ध शरकस दोड़ में गाड़ियां खीचने में किया के लिए और यहां तक की खेती के लिए खेत की जुताई के लिए भी किया जाता है गोड़े का जितना महत्व पुराने जमाने में था आज भी उसका उतना ही महत्व है बरतमान में गोड़े को उप्योग में लाने के तरीकों में बदला आया है और अब गुर्शवारी खेल खेलने और सेलानियों को घुमाने में भी इसका काम किया जाता है गोड़ा एक शाकहारी और पालतू जांबर है इसके चार पैर होते हैं दो आखें होते हैं दो कान होते हैं एक लंबी पोछ होती है गोड़े के पैरों के नीचे भाग कठोर होता है जिसे हिंदी में खुर भी कहते हैं गोड़ा के अनाज और मीठी वस्तूओं काना पसंद करता है यह तेजी से दोड़ने में सक्चम होता है अपने जीवन में जादातर समय खड़े होकर बिताता है और अस्ट्रोलिया गोड़ बहुत बड़े होते हैं जबकि बर्मा गोड़ा आकार में बहुत छोटे होते हैं अर्भी गोड़ा अपनी शुंदरता के लिए और अग्यकारता के लिए जाने जाते हैं गोड़ा लगबग तीस वरसे तक जीवत रह शकते हैं गोड़ा एक पालतू जानबर है गोड़े का चार टांगे होती हैं, इसकी दो आखें, दो कान और एक लंबी पूछ होती है, यह तेज डोड़ने में सक्षम होता है, यह अपनी जीवन का अधिक्तम शमय खड़े रहकर ही व्यतीत करता है, गोड़ा बूरा काला शफेद रंग के होत सकता है, गोड़ा भोजन में घांस, मी इस वर्स तक होता है, गोड़ा एक पालतू जानबर है, गोड़ा एक चौपाया जानबर है, इसके पैर पतले लेकिन बहुत मजबूत होते हैं, जो बिना किसी आराम के कई मील दूर तैक करते हैं, गोड़ा दुनिया का लगबग सभी देशों में पाया जाता है, यह गठीला और मजबूत होता है, इसकी गर्दन और पूछ पर लंबे वाल होते हैं, गोड़े की बोली को हिनहिनाना कहते हैं, गोड़ा बहुत ही उप्योगी एवं बफादाद गरेलू जानबर है, इसका उप्योग परोस को ले जानी और सामानों को एक जगह से दूसरे जग जिधाएं सीमिती, गोड़ों का उप्योग लंबी यात्रा के लिए बाहनों के रूप में किया जाता था, गोड़ा एक बुद्धिमान जानबर है, इसे कई तरह से प्रसिक्चित किया जा सकता है, इसका उप्योग युद्ध, शरकस, दोड़ में, गाड़ियां खीचने मे किया के लिए और यहां तक की खेती के लिए, खेत की जुताई के लिए भी किया जाता है, गोड़े का जितना महत्व पुराने जमाने में था, आज भी उसका उतना ही महत्व है, बरतमान में गोड़े को उप्योग में लाने के तरीकों में बदला आया है, और अब हमारी खेल खेलने और सहलानियों को घुमाने में भी काम किया जाता है गोड़ा एक शाकहारी और पालटु जनबर है इसके चार पैर होते हैं दो आखे होती हैं दो गान होते हैं एक लंबी पूछ होती है गोड़े के पैर के नीचे भाग कठोर होता है जिसे हिंदी में खुर भी कहते हैं गोड़ा के अनाज और मीठी वस्तूओं काना पसंद करता है यह तेजी से दोड़ने में सक्चम होता है अपने जीवन में ज्यादातर समय खड़े होकर बिताता है ऑस्ट्रोलिया गोड़ा बहुत बड़े होते हैं जबकि बर्मा गोड़ा आकार में बहुत छोट होते हैं अर्भी गोड़ा अपनी शुंदर्ता के लिए और अग्याकारिता के लिए जाने जाते हैं गोड़ा लगबक तीस वरसे तक जीवत रह शकते हैं